नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ और आपका स्वागत है coding kaksha में। तो आज हम एक क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं codeforces पर। तो चलिए देखते हैं क्या है क्वेश्चन। इस क्वेश्चन की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से जाके खुद से सॉल्व कर सकते हैं क्वेश्चन, नहीं तो आके मेरा सॉल्यूशन देख सकते हैं। तो क्वेश्चन का नाम है टीन और इसकी टाइम लिमिट टाइम लिमिट है दो सेकेंड, मेमोरी लिमिट है टू फिफ्टी सिक्स मेगाबाइट्स। इसका स्टेटमेंट मैंने पढ़ लिया तो मैं आपको शॉर्ट में समझा देता हूँ। इसमें तीन फ्रेंड्स रहते हैं, उनको एक क्वेश्चन सॉल्व करना रहता है, एक programming कॉन्टेस्ट में क्वेश्चन सॉल्व करना रहता है। तीनों मिलके क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो किसी भी पर्टिकुलर क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद जो सॉल्यूशन है उनका, उससे अगर दो लोग एग्री रहते हैं कि ये करेक्ट है आंसर, तो वो लोग सबमिट करते हैं। अगर दो से कम होते हैं, that means इनकी जो मेजोरिटी में जो रिजल्ट आता है, मतलब जैसे तीन लोग हैं, तीन का अगर दो लोग सपोर्ट कर रहे हैं किसी सबमिशन को, तो वो सबमिट करते हैं उस क्वेश्चन का आंसर, नहीं तो नहीं करते। तो यहाँ पे जैसे इन इनपुट स्टेटमेंट में हमें दो चीज़ मिलेंगी, एक कितने इनपुट कितने क्वेश्चंस आने हैं, ये तीन दिया है मतलब यहाँ पे तीन क्वेश्चंस आने हैं, यहाँ तीन लाइंस में, और पर्टिकुलर लाइन में तीन नंबर्स रहेंगे, वो ज़ीरो या वन रहेंगे। तो वो बताएंगे कि जो तीनों दोस्त हैं वो उस क्वेश्चन के आंसर को सपोर्ट कर रहे हैं कि नहीं। तो अगर सपोर्ट कर रहे हैं तो जो नंबर है वो वन रहेगा, अगर सपोर्ट नहीं कर रहा है तो नंबर ज़ीरो रहेगा। तो हमें ये बताना है कि कितने आंसर सबमिट होंगे, जो कि मेजोरिटी के हिसाब से जो उसका कंक्लूजन निकले वो हमें बताना है। तो जैसे यहाँ पे इस एग्जांपल में तीन इनपुट्स आए, that means तीन क्वेश्चन सॉल्व करना है, ये फर्स्ट वाला, सेकंड लाइन में सेकंड वाला, then third वाला। यहाँ पे फर्स्ट लाइन में ये जो तीन इनपुट्स आए, इनमें जो तीन दोस्त हैं उनमें से फर्स्ट वाला जो दोस्त है वो सपोर्ट कर रहा है सॉल्यूशन को, सेकंड वाला दोस्त भी सपोर्ट कर रहा है, then third वाला नहीं कर रहा है क्योंकि वहाँ पर वैल्यू ज़ीरो है। तो इसको हम आंसर को सबमिट मानेंगे क्योंकि इसमें मेजोरिटी सपोर्ट कर रही है सॉल्यूशन को। Then second question में तीनों लोग सपोर्ट करना है, इसीलिए सॉल्यूशन को सबमिट करेंगे क्योंकि मेजोरिटी तीनों लोगों की है। Then third में एक एक पर्सन सपोर्ट कर रहा है, बाकी दो लोग नहीं कर रहे हैं, मतलब मेजोरिटी इस सॉल्यू इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन सबमिट ना करने के लिए है, तो इसको हम ऐड नहीं करेंगे। तो इस हिसाब से जो टोटल आंसर सबमिट किए या जितने आंसर सबमिट किए उसके हमें काउंट बतानी है। तो यहाँ पे दो आंसर्स की काउंट सबमिट की, दो आंसर्स को सबमिट किया, इसीलिए इसकी काउंट दो है। तो इस तरीके से हम इसका कोड बनाते हैं। तो चलते हैं हम नेटबीन्स पे, यहाँ पे बनाते हैं एक नई क्लास हमारे डिफ़ॉल्ट पैकेज में, then Java class इसका नाम देते हैं हम same as a question, control C, यहाँ पे क्लास का नाम team, एंटर। पहले तो हम ये एक्स्ट्रा स्टेप हटा देते हैं। अब हम पहले तो कराते हैं हम import class, I M P O import Java dot U T I L dot scanner, then यहाँ पे इंपोर्ट करा लिया। अब इसको हम इसका बनाते हैं हम object scanner S C is equals to new scanner, then यहाँ ब्रैकेट्स में सिस्टम डॉट इन, then यहाँ पे तो इससे हमें इनपुट मिलने लगेगा जो कि कीबोर्ड से या फाइल से उठाएंगे। तो यहाँ पे हमें पहले तो एक नंबर इनपुट लेना लेना है और जो नंबर है उतने आंसर्स के लिए तीन तीन इनपुट्स लेना है। तो उसके लिए हम पहले तो एक नंबर लेते हैं I N T N, N ले लेते हैं जो नंबर है उसको, then S C dot next I N T. इस पे लगाते हैं हम कंडीशन, क्योंकि जितना ये नंबर रहेगा उतनी बार हमें एक लूप चलाएंगे जिसमें हम पर्टिकुलर तीन तीन आंसर्स, तीन तीन नंबर्स इनपुट लेते जाएंगे, जो कि पर्टिकुलर फ्रेंड की वो सपोर्ट बताएगा कि वो सपोर्ट कर रहे हैं या नहीं कर रहे। तो while n minus minus greater than zero, and यहाँ पे ये इसकी वैल्यू डिक्रीमेंट भी होती जाएगी, डिक्रीज भी होती जाएगी और ज़ीरो से चेक भी होती जाएगी। तो यहाँ पे then हमने यहाँ पे मेन मेथड नहीं बनाई है तो उसको बना लेते हैं। उसके लिए एरर बता रहा था P S V M control space, ये मेन मेथड बन गई। अब ये कोड हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, ये हमारा कोड अब सही है। Then while के अंदर हम तीन इनपुट लेंगे, तो I N T A sorry A is equals to S C dot next I N T, then दूसरा input I N T B equals to S C dot next I N T, I N T C equals to S C dot next I N T. Then हमें यहाँ पे तीन इनपुट मिल गए, तो यहाँ पे हम चेक करेंगे कि जो मेजोरिटी है वो क्या आ, कैसी है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि इनका हम सम करा लेते हैं। तो I N T एक अनदर वेरिएबल लेते हैं, sum is equals to A plus B plus C. अगर हमें मेजोरिटी पता करनी है तो तीन में से कम से कम दो लोग सपोर्ट करना चाहिए। तो अगर इनका आंसर जो वन या ज़ीरो रह सकता है, इनका जो वैल्यू है, तो अगर जैसे दो लोग सपोर्ट कर रहे हैं तो दैट मीन्स उसकी वैल्यू टू रहेगी। तो अगर जैसे वैल्यू टू या थ्री रही तो ये लोग सपोर्ट कर रहे हैं, तो हम इस काउंट की वैल्यू बढ़ा देंगे। तो यहाँ पे काउंट बनाते हैं, I N T C O U N T count equals to zero, इसकी वैल्यू ज़ीरो देते हैं। देन यहाँ पे काउंट को हम हमें बाहर बनाना पड़ेगा क्योंकि ये तीन कंडीशंस में आएगा। तो काउंट बनाते हैं बाहर। देन यहाँ पे इसमें इफ़ का यूज़ करते हुए if value of sum is less than two, अगर दो से कम हुई तो यहाँ पे सॉरी ग्रेटर और इक्वल्स टू टू, तो यहाँ पे हम काउंट प्लस प्लस कर देंगे, एल्स हम नहीं तो हम कुछ नहीं करेंगे। तो यहाँ पे देन इसके बाद वाइल लूप के बाहर यहाँ पे हम आउटपुट दे देंगे एस आउट काउंट। तो इसको करते हैं हम कंट्रोल एस से सेव। पहले तो हम इसको रन करा के देखते हैं, शिफ्ट एफ सिक्स, देन यहाँ पे कॉपी करते हैं ये वैल्यूज़ को, कॉपी, यहाँ पे पेस्ट, कंट्रोल वी, ये। तो यहाँ पे ये तीन इनपुट आए और एज जो एग्जांपल में दिया था सेम हमारा आउटपुट दो टू आया। एक और एग्जांपल चेक कर लेते हैं, इसको और कॉपी करते हैं, इसका आंसर वन आना चाहिए। तो यहाँ पे shift F six control V answer बनाया। दैट मीन्स हमारा जो कोड है वो सही काम कर रहा है और एग्जैक्ट आंसर देगा। तो इसको हम सबमिट करते हैं। तो सबमिट करने के लिए यहाँ पे codeforces पे चूज़ फाइल, यहाँ हमारी जो फाइल की लोकेशन है वो यहाँ डेटा डी में है, data then admins then coding Kaksha codes then source then यहाँ पे ये team. तो इसको हमने किया सिलेक्ट, ओपन, यहाँ पे हमारी फाइल हुई अपलोड। देन करते हैं हम सबमिट। तो सबमिट करने के बाद यहाँ पे इन अ क्यू, यहाँ पे जो हमारा टेस्ट केसेस वगैरह जैसे रन नहीं करेंगे तो यहाँ पे बताएगा आंसर हमारा एक्सेप्ट हो गया। तो इस तरीके से आप अपने नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप पहले ट्राई करें, अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो आके वीडियो देखें। तो आज के लिए बस इतना ही, अगली वीडियो में मिलते हैं नए क्वेश्चन के साथ। Thank you.